हेलो दोस्तों, कैसा लगा आज का नाश्ता देख के? आप यकीन नहीं मानोगे कि आप सिर्फ़ कच्चे आलू से इतना टेस्टी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हो, जो कि पाँच मिनट में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, हमने ले लिया है कढ़ाई। इसके अंदर डाल देंगे हम एक से डेढ़ कटोरी पानी। तो जी हाँ दोस्तों, हम डेढ़ कटोरी पानी डाल देंगे और फिर उसमें डालेंगे थोड़ा सा काले वाले जो तिल आते हैं ना, उसको डाल देंगे एक चम्मच के करीब। आप चाहे तो इसकी जगह सफ़ेद वाले तिल भी डाल सकते हैं, दोनों का टेस्ट वैसे ही आएगा। और फिर इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हम चिली फ्लेक्स, इससे बहुत ही अच्छा चटपटा हमारा नाश्ता बनके तैयार होता है। बिल्कुल यूनिक रेसिपी है, आप बहुत जल्दी बना के तैयार कर सकते हैं इसको। थोड़ा सा डाल देंगे इसमें कसूरी मेथी, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप चाहे तो हरा धनिया डाल सकते हैं इसकी जगह पे। और नमक स्वाद अनुसार डालें, फिर इसको अच्छे से हम पानी को घोल लेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, इसी पानी को घोलो और बना लो आज का क्रिस्पी नाश्ता कि आपका सुबह शाम जब भी भूख लगे आप इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हो, वो भी कच्चे आलू से। तो देखिए हमने ले लिया है एक कच्चे आलू, उसको हमने अच्छे से कद्दूकस कर लिया था। ये देखिए बिल्कुल बारीक वाले से हमने कद्दूकस किया था ताकि हमारा नाश्ता जल्दी बनके तैयार हो सके। तो बढ़िया से हम इसको मिक्स करेंगे और इसको इसी तरीके से एक मिनट तक हम उबाल आने तक वेट करेंगे, जब तक कि इस पानी में उबाल ना आ जाए तब तक हम इसको इसी तरीके से चलाते रहेंगे, या तो आप इसको ढक के भी उबाल आने के लिए छोड़ सकते हैं। तो ये देखिए एक मिनट हो गया हमको चलाते हुए, इसमें पानी में आ गया है उबाल, आप देख सकते हैं। तो इसको हम इस तरीके से फिर से चला लेंगे एक बार और बढ़िया से पानी में उबाल आने के बाद अब इसमें हमें ऐड करना है, हमने ले लिया है एक कटोरी बारीक वाली सूजी। तो आप सूजी की जगह आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने सूजी लिया है। तो जी हाँ, आज कच्चे आलू और सूजी का नाश्ता बनके तैयार होगा, बहुत ही टेस्टी। तो देखिए पहले तो हम बढ़िया से सूजी को मिक्स करेंगे डालने के बाद, ताकि इसमें ज़्यादा लम्स ना पड़ पाए। ये देखिए इस तरीके से जल्दी जल्दी चलाना है आपको, चाहे तो आप गैस बंद करके भी मिक्स कर सकते हैं। तो हमने एक कटोरी सूजी लिया था, इसके लिए हमने डेढ़ कटोरी पानी लिया था। तो माप बिल्कुल सही रखेंगे तो आपका नाश्ता बहुत ही अच्छे से बनके तैयार हो जाएगा। तो चलिए इसको बढ़िया से हम पका लेंगे इसी तरीके से। दो मिनट के लिए इसको ड्राई करना है, बिल्कुल से सुखा लेना है हमें डो के फ्लेम में, जब तक ये आ ना जाए। तो ये देखिए बढ़िया से हमने दो मिनट के लिए इसको भूना और ये बिल्कुल से डो बनके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं बढ़िया से डो बना हुआ है। इसी तरीके से हमें इस डो को बना लेना है और फिर इसको गैस को बंद कर देना है। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट में जरूर बताइएगा कैसी लगी आज की हमारी रेसिपी और आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इसको हम ठंडा कर लेंगे दो मिनट के लिए, ताकि हल्का सा ठंडा हो जाए तो हम इसको हाथ से बढ़िया से मसल सके। तो दो मिनट के लिए छोड़ देंगे इसी तरीके से।
तो ये देखिए हमने दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दिया था और बढ़िया से हमारा हल्का सा ठंडा हो गया, हल्का हल्का सा गर्म है, ज़्यादा एकदम से ठंडा नहीं करना है। फिर थोड़ा सा इसमें तेल डाल देंगे ताकि हाथ में लगे ना और बढ़िया से इसको हम मसल लेंगे। देखिए इस तरीके से मसलते हुए इसका एक डो हम बना के तैयार कर लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया से बन जाता है ये नाश्ता और बनाने में भी कोई दिक्कत नहीं आता है। आप सुबह शाम के भूख में इसको बना के खा सकते हैं और इस दिवाली पर ज़रूर बना के इसको खाइएगा, बहुत ही अच्छा आता है। मेहमानों को भी खिलाइएगा, आपकी तारीफें करते नहीं थकेंगे। तो ये देखिए बढ़िया से हमने इसको एक डो बना लिया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से डो बन के तैयार हो गया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हम आधा डो ले लेंगे हाथ में और आधा हम रख देंगे। पहले हम आधे का बना के तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से इसको हमें लड्डू के जैसे बना लेना है, गोल गोल करके। उसके बाद थोड़ा सा इस पे हमें तेल लगाना है ताकि ये नीचे चपके ना, बढ़िया से बन के तैयार हो। तो थोड़ा सा हमने तेल डाल दिया है। देखिए आप बढ़िया से इसको हम लगा लेंगे चारों तरफ से तेल को। उसको हाथों से इस तरीके से हम फैलाएंगे। देखिए थोड़ा सा हम इस तरीके से पहले फैला लेंगे। ये बहुत ही आसानी से फैल जाता है, ये फटता नहीं है और बहुत ही बढ़िया से बन के तैयार होता है। कोई झंझट नहीं है, आप जब भी चाहे तुरंत बना के इसको खा सकते हैं, झटपट से बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए हमने हाथ से इस तरीके से फैला लिया है। अब एक बेलन लेंगे और बेलन से इसको बेल देंगे बढ़िया से। ये देखिए रोटी के जैसे में बना लेना है, हल्का सा मोटा ही रखना है, रोटी से पतला नहीं रखना है, बस थोड़ा सा मोटा ही रखना है। तो देखिए इस तरीके से बेल लेंगे। देखिए थोड़ा सा भी फट नहीं रहा है, बहुत ही बढ़िया से बन गया है। अब क्या करेंगे, इसके चारों तरफ से हम कट कर देंगे और उसको बढ़िया से एक शेप दे देंगे। तो हम स्क्वायर शेप का दे देंगे, चौकोर साइज का बढ़िया से। ये देखिए इस तरीके से चारों तरफ से कट कर देंगे, उसको हम बाद में फिर से बना लेंगे। तो चलिए अब इसको हम कट कर लेंगे। तो आप इसको अपने इच्छा अनुसार कट कर सकते हैं, जिस तरीके का शेप आपको पसंद है उस तरीके से कट करिए। हम इसको देखिए लंबे लंबे स्लाइस में कट कर रहे हैं इस तरीके से, और इसको बीच से भी कट कर लेंगे। ये देखिए इतना हमें छोटा बढ़िया चाहिए अपने नाश्ते को बनाने के लिए। आप चाहे तो बड़े साइज का भी बना सकते हैं या आप कोई भी शेप इसको दे सकते हैं। तो देखिए ये चिपकेगा भी नहीं, ये बहुत ही बढ़िया से बनके तैयार हुआ है। इसी तरीके से हमें सारे नाश्ते को बना के रख लेना है। एक बार बनाएंगे ना तो आप इसको बार बार बनाने का मन करेगा। ये देखिए हमने सारे नाश्ते को बना लिया है, देख सकते हैं थोड़ा सा मोटा है, बढ़िया से बनके तैयार हो गया है। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ, बनाना शुरू करते हैं। तो हमने तेल रख दिया था पहले से ही गर्म होने के लिए। देखिए तेल गर्म है हमारा। अब इसके अंदर हम डाल देंगे अपने नाश्ते को और बढ़िया से इसको Crispy होने तक पकाएंगे। तो ये पहले से ही पका हुआ है, इसलिए ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, सिर्फ दो से तीन मिनट लगेगा और बढ़िया से Crispy करारे कुरकुरे क्रंची बनके हमारे नाश्ते बनके तैयार हो जाएंगे। कि आप इसको बना के खाइए, सुबह से शाम तक खाते रहेंगे ना तब भी मन नहीं भरेगा, बार बार बनाने का मन करेगा इसको। और बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे कि आप कचौड़ी समोसा खाना भूल जाएंगे अगर आपने इस नाश्ते को एक बार बना लिया तो।
तो इनको बढ़िया से फ्राई कर लेंगे, इनका कलर आने तक अच्छे से बढ़िया से इनको फ्राई करना है और बहुत ही Crispy बनते हैं। बहुत ही चटपटा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। आप इनको बिना चाय, बिना चटनी के साथ भी खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए, इसी तरीके से हम इनको फ्राई कर लेंगे बढ़िया। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो कलर देखिए कितना बढ़िया आया है, बहुत ही अच्छे से फूले फूले से बने हुए, देखो कितने बढ़िया से फूल गए हैं और एकदम क्रंची बन के तैयार हुए हैं। तो चलिए इनको निकाल लेंगे, हमारा नाश्ता पक के तैयार हो गया है। देख सकते हैं आप, कलर भी बहुत सुंदर आया है और बढ़िया फूले फूले से हमारे नाश्ते बन के तैयार हुए हैं। तो इसी तरीके से हम सारे नाश्ते को बना के रख लेंगे। तो देखिए ज़्यादा समय नहीं लगा, झटपट से बन के तैयार हो गए हैं हमारे नाश्ते। तो ये देखिए गर्मा गर्म हमारे सारे नाश्ते बनके तैयार हो गए हैं। कुरकुरे कुरकुरे आप देख सकते हैं, बहुत टेस्टी आता है। एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, आपको यकीन नहीं होगा कि सिर्फ़ सूजी और कच्चे आलू से इतना टेस्टी नाश्ता बन सकता है, वो भी कम समय में। कोई झंझट नहीं, घर के रखे सामान से ही बन के तैयार हो जाएगा। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल पर जाइए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो आप इसको ज़रूर बनाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।